Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं छोटा सा village vlog टूर की वीडियो शेयर कर रही हूँ। I hope कि आपको ये vlog पसंद आएगा। तो शहर की गर्मी और ट्रैफिक से दूर फ्रेश हवा गांव में बहुत ही अच्छी लगती है। तो गांव का सफ़र हमारा शुरू हो चुका है और यह है हमारा ब्रेकफास्ट जो हमने रास्ते में ही किया है, जिसमें है पूरी और करी। इसके बाद हम गांव पहुंच गए थे और पहुंचने के बाद में हमने बहुत देर खाना खाने के बाद में आराम किया था। यहाँ पर हमारा डिनर बन रहा है जो है विलेज स्टाइल में तहारी। तो गांव के चूल्हे पर पके हुए खाने की बात ही अलग होती है। तो यहाँ पर हमारे लिए बहुत ही प्यार से तहारी बनाई जा रही है। तो आप लोगों के लिए मैंने ये भी क्लिप शॉर्ट कर ली है। इसकी मैंने रेसिपी भी शूट की है, आप चाहें तो मैं इसकी रेसिपी शेयर करूँगी। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप इस तहारी की रेसिपी देखना चाहते हैं क्या, क्योंकि ये चूल्हे पर बनी हुई है तो ये बहुत ही मज़ेदार तहारी बनी थी। तो तकरीबन यहाँ पे हमारा खाना बनकर अब तैयार है। अब हम खाना खा लेंगे। तो देखिए अब तहारी बन गई है। तो आप सब जानते हैं लकड़ी के चूल्हे पे बने हुए खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो देखिए यहाँ पे हमारी तहारी बनकर तैयार हो गई है और अब हम इसको सर्व कर रहे हैं बहुत ही प्यार से। बहुत ही मज़ेदार ये तहारी बनी थी। तो जैसे मैंने कहा इसकी रेसिपी मैंने शूट की है, अगर आप चाहें तो कमेंट करिए, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। खाना खाने के बाद हम लोगों ने रेस्ट किया और ये दूसरे दिन का वीडियो है। यहाँ पर हमारा नाश्ता हो रहा है, दलिया उपमा। और इसके बाद में भी हमारा टाइम सारा बातों में गुजर गया और उसके बाद में यहाँ पे दोपहर के खाने की तैयारी हो रही है। ये हमारा दोपहर का खाना है, बघारा खाना दालचा। तो ये भी हमारा बन गया है। इसके बाद हम खेतों में चले गए थे। ये हमारे दूर दूर से दिखा रही थी मैं। तो ये भुट्टों की मकई की रास हो रही है, इसको हमारे यहाँ रास कहते हैं, यानी फसल जिस दिन कटती है ये उस दिन का वीडियो है। तो ये आपके लिए मैंने क्लिप खास शेयर की है।
तो यहाँ पर मकई की रास हो रही है। इस तरह से मशीन में भुट्टा डाला जाता है और दाने।
दाने अलग हो जाते हैं। खेतों से आने के बाद में हमने डिनर किया था और वापस हम हैदराबाद की तरफ निकल चुके हैं। यह है बॉम्बे हाईवे और यहाँ से हम हैदराबाद की तरफ निकल चुके हैं। ऐसे ही व्लॉग्स अगर आप देखना चाहते हैं मेरे तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। और विलेज का vlog अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली फ्रेंड्स से जिनको विलेज का vlog vlog और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल pure cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.